सत्सरिय काल जी दा खालस टीवी देखनवाले देश दुनियां दे साड़े सारे दर्शकान दा बहुत बहुत स्वागत है वंजाब दियां वडियां खबरां दे इस खास बुलेटन दिनाल मेहर शरन कौर आज 21 दिसम्बर देन वीरवार नानकशाही सम्मत 555 दे मताबिक आज 6 पो हो गया खबरा दे इस खास बुलेटन दे वेचे थोन सारियां वडियां ताजा ते एहम खबरां दास्तन देहां सब्त पहला मौसम दी ताजा जानकारी मौसम बिपाग ने आज तो लेके चौवी तरीक तक पंजाब दे कुल 18 जिलियां दे वेचे सीत लेहर दे नाल नाल संगनी तो अंद पैन दा येलो अलर्ट जारी किता है पिछले कुछ दिना तो लगातार चाल रहे हैं हवामा जिनानु सीत लेरा के हाँ जा रहे हैं पिछले दिनी बठिंडा शिमले तो ठंडा हो गया सी ते कल पंजाब दा फतिगड साहिब शहर शिमले नालो भी ठंडा रहा जिते का टुकाट ताप मांते न अशारिया 7 डिगरी सेलसेस दर्ज किता गया लोखोन ठंड तो बचन दे लेई थाँ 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 ते अग सेख देवी देखे जा सकते नी मौसम बिपाग ने आउंदे हाफते पंजाब चे ठंड होर वदन दी पविखवानी जारी कीती है जेडे जिलन दे विचे यलो अलर्ट जारी कीता गया है ओ जिलने गुर्दासपूर अमरित सर तरंतारन फिर होशे आरपूर नवाशेर कपूर्थला जिलन्दर फिरोसपूर फाजल का फ्रीट कोट स्री मोकसर साहिब मोगगा प्ठिंडालो दे आना बरनाडा मानसा अते पटियाला एथे चार दिन लगाता ठंडियां हवामा चलन गियां ते संगनी तोंद पवेगी परसों ते इद संबर नू माजे दे पठान कोट गुर्दासपूर अमरिसर तरंतारन द्वाबिता होशे आरपूर नवाशेर कपूर्थला ते जलन्दर दे वेच हलका मी पैन दी वी संबावना जिताई गई है हालांके मालवे दे वेच मी पैन दी कोई पवेखवानी नहीं है ते अगले हाफते तक सुबेदे कटो काटता आप मान दे वेच दो तो तेन डिगरी सेलसेस तक दी गिरावट दर्ज किती जा सक दी है संगनी तो अंदकर के आपा सार दूरी एवर्जंसी काम तड़के आथने नहीं होंदा ता ओस वक्त ना निकला करो द पैरे तो पैजडी हो जरूर निकल दी या पाइ मठी होवे इना दिना वेच ओस वक्त काम करन चले जाया करो तांके तुसी सारे सुरख्यत रहों सिख कौम दे लसानी इतिहास नू याद कार देया आज तो शिहीदी हफते दी शुरूआत हो गई है शिहीदी पंदरवाडा ता पिछले कुछ दिना तो चल ही रहा सी आज ओस इतिहासिक तरती ते अखनपट साहिब रंब कीते जानगे जिते चमकौर साहिब दी असामी जं चमकौर साहिब विखे तिन दिन समागम चलनगे परसों नू अखानपट साहिब दे पोगपाय जानगे ते लगातार तिन दिन शिहीदी समागम चलनगे गुर्द्वरा शिरी कतलगड साहिब विखे खास परबांद कीते गईने संगता ने दूरो दूरो आके थे लंगर लाए होई ने एसे तरह गुर्द्वरा शिरी परवार विखोडा साहिब जिते गुरु गुबिन सिंग पात्षा दा परिवार आखरी वार कठा मिलिया सी उस्तो बाद कदे मिलनी सक्या उथे वी सफरे शहादत समागम आज समागम दे वेच तक्सरी केसकर साहिब जोथिदार ग्यानी सुल्तान सिंग वी शिर्कत करणगे कल बाई दसंबर नू स्वेरे पैदल सफरे शहादत मार्च कड़्या जाओगा जो पेंड माजरी गुजरां कोटबाला आसपुर्त होंदा होया सरसा नदी पार करन यादगार छन बाबा कुमा माशकीजी चाकटे रा पहुंचेगा इन अगर कीर्तन अपने आप दे वेच एक विलखन नगर कीर्तन होंदा है जिडा पाणी दे वेचों लंग के जानदा है शिहीदी हफते दौरान शिरियकाल तक साहिब दे जथिदार ग्यानी रगबीर सें खालस टीवी वलों आज तो लेके 29 दिसंबर तक लगातार शिहीदी पेंडे दा इतिहास उना इतिहासिक थामाते जाके दस्या जावेगा स्वेरी नौ वजे पहली लड़ी परकाशित कीती जा रही है बुलेटन दे वेचे सब तो पहला फटा-फट अंदास दे वेचे जाद दिती जावेगी IPC, CRPC ते एविडेंस एक्ट दी था सोधे हुए बिल ने जड़े उपास कर दते गएने एक बिल पोलिस नू जाज जूरी ते जलादियां ताकतां वी देवेगा शिकायत मिलन दे तिन दिना अंदर FIR दाखल होवेगी पारदे उपर आश्रपती जग कर दते गेने ते होण तक लोगसवा ती रासवा चो मिलन दे ताक गौर करांगे कालीदाल दी MP हर सिमनत को और बादल ने कल बंदी सिंगां दी रहाई दा मसला सांसद विच चक दियां कि हा के मोख मांतरी ब्यांत सिंग दे राज दे वेच पंजाब चो सिखांदी एक अरविंद केजरी वाल नू आज एडी ने श्राब नीती कुटाले विच बुलाया सी पर इक दन पहला ही कल अरविंद केजरी वाल हुश्यार पूर्दे विपासना केंदर पहुंच गे ते एडी नू लिखती जवाब पे जणगे यानिके एजंसी मुरे आज भी पेश नह अमरी पुलिस ने हलाक करदता है। मामले दी असी आप जांच करावांगे। मामला अंतराजी पाया गया ता जांच CBI नू सौंपी जावेगी। गन्ना किसाना ने हुण मुख मंतरी पक वंतमान दे शैर दे वेचस संगरूर लो दे आणा हाईवे नू जाम कार देता है किसाना ते केन कमिशनर दे विचाले आज मीटिंग होवेगी। कालनू केंदरी ग्रिया मंतरी अमित शा चंडीगड पॉंचन गे जिसनू लेके चंडीगड ट्राफिक पुलिस ने चंडीगडियां दे लेई एडवाईजरी जारी कीती हैं, शादी फेरी करके कई सडका चंडीगड दियां बांध रहन गियां, तेयाज जिस रख्या प्र आरकाड होन जनम मिती दा प्रूफ नहीं होवेगा, एदे लेई जनम सर्टिफकेट जरूरी होवेगा, एक अदम अदा आरकाड होते जनम मिती च सोध करवा के तरीक मीना ते साल बदल के जड़ा फर्जी वड़ा होंदा है, उसनू रोकन लेई चुक्या गया है, जनम मिती आज एडी दे समना ते एजनसी मूरे पेश नहीं होण गये, क्योंकि एडी दे समना तो बाच दे अरविंद केजरिवाल कल ही पंजाव दे हुश्यारपुर दे त्या आनके इंदर दे वेचे 10 दिन खातर पहुंच गये ने, पिछले नवंबर मी निवी अरविंद सद्यासी हो दो वी केजरिवाल नहीं गये, होन दूसरा समन अजवास्ते पे जगया सी, पर अरविंद केजरिवाल ने नवे समना नो वी नजर अंदास कर दता है। सरलता है, पर इस दे आनोल्ट केजरिवाल पूरे लाम लशकर नाड दिल्ली तो एथे पहुंचे। जंगलात विपाग दे चोहाल स्थेत रेस्ट हाउस ले निकल या ताम आदमी दा उत्थो निकलना मुश्किल हो गया। पंजाब सरकादी आउपक तो बाद अर्विन केजरिवाल अपनी आतमा दी शुद्धी ले विपासना सेंटर पूंच गे। ते आज तो लेके 10 दिन केजरिवाल एथे ही रेंगे। इस समय दरान बारी दुनिया तो कटे रेंगे। किसे नाल किसे किसम दा कोई राबता नहीं रखनगे। पहला अर्विन केजरिवाल हवाई अड़े ते उत्रे उस्तुबाद पंजाब सरकार दे हैलिकॉप्टर राही हुश्यारपूर चिंतपुर्णी मार्ग ते स्थेत जेसीटी मिल चोहान चोहाल दे विच बने हैलिपैट ते उत्रे। ते आदंपूर तो हुश्यारपूर द 3.2.3 तक तामता जुवेपासना साधना केंदर अनांदगर मेलना वाली दे आसपास ड्रोन, कैमरा, चलोन, जा उडोन ते पबंदी दे हुकम जारी कार देते ने यानिके साधना केंदर दे नेडे ड्रोन ते पबंदी लादती है। बीजेपी दे सीनियर लेडर तीक्षन सूध ने भी कहा के एडी तो बचन ले अर्वेंद के जिवाल ने मेडिटेशन दा सहारा लेया। इसे तरह बीजेपी लेडर अविनाश राय खन्ना ने कहा के पंजाब दे ते आन केंदर नो चुणना वी सियासत तो प्रेरित खेंदे पंजाब दे मुख मंत्री ओनान सरकारी खर्ची ते जाधा चूटे दवाओं देने एसली ओनान ये पंजाब फेरियां वाद रहियाने। 13 लोग सबा सीटां ते कल्ले चोण लड़न दा मान बना आ रही है। 13 लोग सब्सक्राइब दे मुख मंत्री ओनान सरकारी खर्ची ते जाधा रही है। 14 लड़ाई दे पूरे पूरे संकेत मिल रही है। 9 साबका विदा एका नेता नव जोट सिंग सिद्धू नू पार्टी जो बाहर कड़न दी मंग कारदती है। सिद्धू ते कॉंग्रस दे वेच्चों ना दे विरोधी तड़े विचाले विरोधी आगता स्वल्गी रही सी पर दो दना दे अंदर अंदर सिद्धू ते परताप सिंग बाजवा दे ब्याना ने इस आग विच तेल पौन दा काम कीता है। सिद्धू ने बाजवा नू अपने साबका स्यासी इसलाकार माल वेंदर सिंग मली दे जरीय तगड़ा जवाब देता था। विरोधी तरदी लीडर बाजवा ने नौ साबका कॉंग्रस विदा एकामलो प्रेस रिलीस जारी करवा के सिद्धू नू कॉंग्रस चो कड़न दी मंग कर दती है। दे विचठ तरतो ठारा सीटां ते आगे सी। दे वरकर पुछना चौने हां कि ना सानू ते ना ही नवजोद सिंग सिद्धू नू पंजाब कॉंग्रस ते समाग माच सद्ध्या जान दै। कॉंग्रस केंदे साड़ी मापार्टी है असी पार्टी नू उना ही प्यारते सतकार दने जिना तुसी देने हो। पंजाब दी लीडर्शिप नवजोद सिंग सिद्धू ते सदा अर्न वरकर नाल पाखपात नहीं करेगी। इन नौ MLS दे वेच नाजर सिंग मानशाई आर जिंदर सिंग सिमाना में इशिंदर सिंग रमिंदर आमला, जगदेव सिंग, कमालू, विजे, कालरा, हर्विंदर सिंग लड़ी ते होर वी लीडर शामल ने। सो कॉंग्रस दाए अंदरुन्नी कलेश सुल्जा आलया जाओगा, जां फिर लोकसबा चोना तक एसी तरह खेच के, कॉंग्रस दो नुकसान पहुंचाया जाओगा, एता होन सिद्धू ते बाजवाही जानन। मरहूम पंजाबी गायक शुबदीप सिंग सिद्धू मुसेवाडा कतलकांड दे वेच, मुख साजिश काड़े वजो नामसद गैंक्स्टर लॉरंस बिशनोई दियां जेलना चो हुईयां इंटर्व्यू दे मामले वेच, पंजाब ह्रेयाना हाइकोट लगातार सक्ती दि हाइकोट ने इस मामले नो बहुत गंबी इरदास्तियां, इस दी होर जांच नो जरूरी दस्या है, हाइकोट ने मान सरकार नो इस मामले दी जांच लेई, IPS अधिकारियां दे नामा बारे सुजा देन दे हुकम देते ने, हाइकोट ने सपष्ट कीता है, कि जे मामला अंतर राजी पाया जानदा, ता इस दी जांच CBI नो सौंपी जावेगी, इंटर्व्यू मामले दे वेच काल फिर अदालत वेच सुनवाई हुई, पिछली सुनवाई दे वेच पंजाब दे ADGP जेला ने सेट वलों जड़ी जांच कीती गी, इस मामले दी उस दी रिपोर्ट पंजाब दे वेच किहा गया सी के लॉरेंस दा इंटर्व्यू पंजाब दियां जेला वेच होया ही नहीं, ता फिर कल दी सुनवाई वेच अदालत ने पुछया के आठ मीन या दी जांचतो बाद वी एप पता क्यों नी लगाया जा सकया के इंटर्व्यू होया किती सी, ADG पी जेला ने क्या कि CRPC दे तैत शक्तियां दी अन्होंद वेच ओना दे अधिकार सीमित सन इस करक्यों पता नहीं लगा सके, हाइकोट ने क्या के हाले तक कोई ठोस नतीजा सामने नहीं आया, ते इंटर्व्यू पंजाब दियां जेला वेच होन दी संबा आमरावनों भी पूरी तरह राद नहीं किता जा सकता, जानि के एवी तुसी पूरा सबूत नहीं दे सके के इंटर्व्यू पंजाब दियां जीलना वेच बिल्कुल नहीं होया, जेहें वेच कहने होन सरकार नों दसना चाहिंद है कि क्यों ना हाइकोट एक सेट बणा के इस दी अग्गे जांच करावे, इस मन्दी अदाल दी साहय तकर री अड्वोकेत तनूबेदी ने कहा के सैट पंजाब तो बारले पूलस सत कारियां दी बणाई जावे, हाइकोट ने कहा के पंजाब पूलस चीजे हें कई वधी अधिकारी ने जो जांच कराने समराथ ने ते जही स्थीती विच पंजाब पोलिस सते एडवोकेट तनू बेदी नू अगली सुनवाई चाजेहे नामादा सुजार देना चाहिंद है जो SP रैंक तो हे ठान दे ना होन अदालती सुनवाई दोरान एडवोकेट तनू बेदी ने कहा सी के जांच विच कई खामिय सन बेतर जांच हो सक्दी सी के दो विश्वास नी कर सकदी के एणनी लंबी इंटर्विव पुलिस सदकारियादी मिली पोगतो बिना हो सक्दी ہے सुनवाई दोरान अदालत नू दसया गया के इंटर्विव दोरान लॉरेंस विश्णोई बॉलिवू डादाकार सलमान खान नुवी तमकी देती सी। बॉलिवू डादाकार सलमान खान नुवी तमकी देती सी। बॉलिवू डादाकार सलमान खान नुवी तमकी देती सी। बंदी सिंगा दी रहाई दे बलवान सिंग राजवाना दी फानसी दी सजा माफ करवाण दे मुद्दे दे। श्रियकालतक साहिब देवलनों केंदर सिरकार दिनाल गालबात करन दे लेई जड़ी पांच मेंबरी कमेटी बनाई गई सी। ओदे विच पिशले दिनां दे विच वकरी में पैदा होये सान जड़े श्रियकालतक साहिब दे जथेदार ग्यानी रगभी ईर सिंग दे दखल तो बाद दूर हो गये ने। दिल्ली कमेटी दे परदान हर्मीद सिंग कालका आते काली लीडर विर्सा सिंग वल्टोहा नू चिठी लेहके आपने वकरी में दूर करन दे कमेटी दे गठन दे मन्तव ते आनके इंदरित करन दे होकम दते ने। दरसल जो कमेटी बनाए गई सी ता ओदे विच शामिल दिल्ली कमेटी दे परदान हर्मीद सिंग कालका ने कमेटी दे एक होर मेंबर अकाली लीडर विर्सा सिंग वल्टोहा नू मेंबर बनाए जान ते स्वाल चुके सान ते कहासी के पहला ही इमामला सियास दी पेंट पुष्टी कीती है के जतिदार रगवीर सिंग वल्लों फोन भी आया ते चिठी वी आई है ते जतिदार साहिब दे हुकमा ते होन वडेरे हित्ता नू ते आन विच रख देया आपसी वकरे में ने जड़े दूर रखे जानगे इस तरह ही विर्सा सिंग वल्टोहा ने भी दिसंबर तक दा समा दित्ता सी के ओदों तक इस मसले नू हल करवाले आ जावे जा फिर एज़ी पीसी अपनी रहम दी अपील जड़ी 12 साला तो राश्रपती कोड़ पैसी ओनू वापस लेलवे तिराज्वाना दा अल्टिमेटम हुन नेडे आ रहा है सिर्फ दासक दिन ब काफी एहम रहेगा कैनेडा दे परदान मंत्री जस्टिन टूडो ने कहा कि अमरीका वल्लों गुर्पत वन सिंग पन्नू खिलाब साजिश विच एक पार्ती नागरिक ते मुकद्ध माच लौन तो बाद कैनेडा नडपारत दे रिष्ट्यां दे सोर शायद होन बदल गए इने जिडा के पहला नहीं कार दे सी, कैने लगदा है कि अमरीकी कारवाईने पारत सरकार नो यकीन दवादता है कि उनना अपना नरम सोर रखना पाऊगा असी तक है दे पहले दिन तो ही एस मुद्धे ते पार्तना लड़न दी स्थिती विच नहीं है असी सिर्फ जांच विच सयोग दी मांग कर रहे हैं असी वपार समझाओते ते कामजारी रखना चौँदे हां, हिंद परशात राणिती उत्ते वी अग्गी वदना चौँदे हां पर कैनेडा लई लोकां दे हकास रख्यां ते कानून खात्र खड़ना बहुत जरूरी है ओही असी कर रहे हैं जद के अमरीका दे वल्लों जदो गुर्पतवन सिंग पन्नू खिलाफ साजिश्ता मसला पारत कुल चुक्या गया ता पारत ने तुरंत हाई लेवल कमेटी जांच दे लई बठा दती ते जांच लगातार चल रही है एथो तक के परदान मंतरी नरींदर मुद्धी वी इस मुद्धे ते अमरीका दो यकीन दवाउन लगेने के जांच चल रही है कम हो रही है पंजाब दियां वडियां खबरां दे इस खास बुलेटन दे वेचे होन कुछ होर खबरां विस्तार दिना गल पंजाब चे 15 दिना दे अंदर अठमे गैंगस्टर दे एनकाउंटर दी कर दियां जंडियाला गुरू दे वेचे पोले सते नम्मी गैंग दे गैंगस्टरां विचाले मुकाबला होया मुकाबले दे वेचे बुद्धवार तड़के एक गैंगस्टर दी जान चलेगी मुकाबले वेचे एक पोलिस मुलाजम दे वी जखमी होन दी खबर है मारेगे गैंगस्टर दी पचान अमरत पाल अमरी वजों होई है मुकाबला होदो होया जिदो पोलिस सुसनू रिकावरी वास्तेल जा रही सी ते ओने उत्तो गोली चला दती पोलिस ने जवाब भी गोली बारी दे वेच गैंगस्टर नू टेर कार दता ए मुल्जम कई मामले आं दे वेच लोड़ीन दा सी तिन कतल केसां विच शामिल सी जिदे विच चार लोकां दी जान चले गए सी जंडियारा गुरू दे पिंड पगवान दा गैंगस्टर रैंड वाड़ा सी उमर करीब 23 साल ही सी बहुत हैरान नी दिगाल है चोटी चोटी उमर दे नौजवान वड़ियां अपराधियां वारदाता वेच चोटी उमरे शामिल हो रहेने ते फिर जानना गवा रहेने सस्पी स्तिंदर सिंग ने दस्या के अमरीनू कल गिरिफ्तार कीता गया सी उसने दो किलो हैरवन लको के रखी सी पोलिस उसनों उत्थे ही लजा रही सी नशेती हाथे आरांदीरी कावरी कार नवासते पर उने उत्थे जड़ा पस्तॉल को के रख्या सी हैरवन कडण दे बहाने उसने पस्तॉल नाल गोली चला देती यो तो पिस्टॉल काड़ लिया ते ओधे नाल गोली चला देती ते फिर हाथ कड़ी दे समेथ ही पजण लगया फिर पोलिस ने कारवाई कीती इस तो पहला 16 दिसंबर नू पटे आड़ा पोलिस ने गैंग्स्टर मलकीत सेंग उर्फ चिट्टा नू मुठपेड दरान जखमी कीता सी पोलिस ने उस कोड़ों कार्तुस भी बरामत कीते सी उसते एक कतल छेफ रौती एक राधाय कतल बामलादार छी 16 दिसंबर नू ही तड़के लंडरा रोड़ते बदमाशा ते CIA स्टाफ विचाले गोली बारी होई जिस विच CIA ने दो गैंग्स्टरा प्रिंस ते करमजीत नू गिरुफतार कीता सी 13 दिसंबर नू लू दे आना पुलिस ने को हाडा माच्छी वड़ा रोटे गैंग्स्टर सुखदेव सिंग उर्फ विक्की नू एनकाउंटर दरान खतम करदता सी उसते पच्चीतो वाद केस दर्जसन 13 दिसंबर नू ही जिरकपुर दे वेच वी एनकाउंटर होया सी गैंग्स्टर तरंजीत सिंग उर्फ जस्सा है पोवाल पुलिस हिरासाच्चो पा जन्दी कोशिश कर रहा सी पर पुलिस नो दे पैर च गोली मार के उसनो फडल ल्या सी मोखमांतरी पगव अंतमान ने भी पिश्रे दिनी गैंग्स्टरां ते सनैच्चरा नो सिद्धी चताव नी दिन दे होए कहा सी के जे एक चौक ते तुसी किसे वारदात नो अन्जाम देऊंगे ता दूज्जे चौक ते थो नो पॉंचर नी देना उस तो पहल नहीं खतम कार देयांगे जे कुई ऐस तरहां दे अंसर जेड़ता घिड़े हाम लोग कांदा जोन दुबर करने ता साज्या उन्होंनों भी मिलूगी जेव पुलुस्ते गोली चलाओंगे ता अपदे सेल्फड़ पुलुस्ती गोली चलाओगी पर मैंना कहना कि एक चौक ते तुसी ब्रदास्त नहीं करांगे किसे नुँ फोन करलो किसे देबी तुसी बोली चला दो किसे देभी मोबाइल खोके लेजो ता फिर अब गियों जेड़ी काराओई हो भी ओ करून नहीं काराओई होगी फड़ांगे करून मताब कर भी होगी पंजाब पोलिस होन लगातार पंजाब दे वेच गैंगस्टरां दे पिछे हाथ तो ओके पई होई है किते गैंगस्टर दी जान चली जान दी है तक इते जखमी हालत दे वेच पोलिस उसनों गिर्फतार कर लें दी है एस बड़े एक्षन दा फायदा ताही होगा जे इना गैंगांदे जड़े मुख सर्गने ने ओ फड़े जान गे उना दे पिछे उना नू पालन वाले ने उत्थो तक पोलिस पहुंचेगी ताही एस गैंगस्टर कल्चर नू नात पाई जा सक दी है बोधवार नू लोकसबा दे वेच बंदी सिंगांदी रहा इदा मुद्दा गुंजया बठेंडा तो कालिदाल दी MP हर सिम्रत को और बादल ने सिखांदे कुर्बानिया वाले ते हास्ता हवाला दन्दे हुए बंदी सिंगांदी रहा इदी मांकीती असी ते 90 दे दहा केदा जिकर कार दे हुए हर सिम्रत को और बादल ने कहा कि MP रवनीत बिटू OS वेले सदन दे विच मौजूद ता नहीं हान पारोना दे दाद दे ते साबका मुखमंतरी ब्यांत सिंग ने सिखांदी एक पीडी फेक एनकाउंटर करकर के खतम कर देती सी होने बावजूद वी ओनानु जेलन दे वेच्छी रख्या गया है ए मनुखी अदकारांदी उलंगना है आज 40 साल होने के बाद आज भी हमें तो कोई जस्टिस नहीं मिला आपके इस नए कानून में सिखों के साथ कहा इंसाफ है कौन सा वो पॉइंट है मुझे बताएं जबाएं ग्रहमंतरी जी वो कौन सा है जहां 40 साल बाद हमें इंसाफ में लोगे है और सा यहीं मैं कहना चा कोई हमारी सुनवाई जब कहीं नहीं हुई और इसी तरह पंजाब में जब हजारे नौजवानों को बेगुनाहों को यूए पी लगाके ऐसे इसे कानून लगाके जब उनको एक पूरी जवानी अब यहां पे वो बिटू नहीं है कॉंग्रेस के एंपी साब उनके जो पता ही नहीं लगा कहा गए फेक अंटाउंटर्स में क्यूंके पुलीस के पास अंबिल्टेड पास थे विच बदली जा सकती है हर्सिमृत बादल ने सेंटर सरकार ते यूए पीए कानून दी दुरवर्तों देवी इलजाम लाए जिसते सब तो वद पीड़त केंदे पंजाब दे लोग होए ने नौजवान होए ने नौजवान दे करांदे वेच जे सिखी नार्स बंदे त पोस्टर भी मिले ता तु किसी भी इंडविज्वान को आप टेर्रेस कर दे इसका मिस यूज पंजाब में तो रोज ही हो रहा है देश में भी देख रहे किसी को भी टेर्रेस आपको हिरानी होएगी कि पंजाब में कुस बच्चों ने सिखी का प्रचार करने के लिए कुस प्रेंट घर पे मिले तो इसे दरम्यान लोकसभा दे वेच तिन नवी क्रेमिनल बिला नुवी मुड पेश कार दता गया है केंद्री ग्रेमात्री अमित शाह ने सोध लिए ननु पार्लिमेंट कोल पे जैसी होन मुड तो वापस नवी रूप दे विच पेल पेश कीते गए ने उना दस्या के आईपीसी अधी इन पेला 513 अमासन होन इननु खटा के 485 कर दता है अंग्रेजा दे राज तरो नु देश तरो कर दता गया है क्योंकि देश अजाद हो चुक्किया लोक राज विच सरकार दिया लोचना केंदी कोई भी कर सकता है ये हरेक दा अधिकार है ज उसनु अजाद रहें दा कोई अधिकार नहीं है उसनु जेल जाना ही पाऊगा कुछ लोक अपनी समझ दे हिस्ता आवनाल कपड़े पॉन दी कोशिश करनेगे पर मैं जो कह रहे हैं उसनु चंगी तरह सामझ लेओ देश दा विरोध करनवाले नु जेल जाना ही पाऊगा देशित गार्दी ते साधी जीरो टॉलरेंस है एक इतना किते हरस्यम्रत को और बादल नुवी असिद्धे रूप देवेच किंद्री ग्राय मंत्री दा जवाब सी मोधी सरकार आतंकवाद को अब व्याख्याइद करने जा रही है जिससे इसका कोई लूफोर्स उठाकर आगे फाइदा न ले पाए मनेवर इसके साथ साथ राजद्रो को देश द्रो में बदलने का काम पहले राद्रो की व्याख्यादी मैं आगे डीटेल में होता हूँगा राज से मतलब शासन था भारत नहीं था ते लोकसबाद विच अकाली डल दी एमपी हर सिम्लत को और बादल ने जेड़े यूए पीए कानूंदी दुरवर्तों दा इल्जाम लाया है ओस ते पंजाब रहना हाई कोट ने भी सख्त टिपनी कीती है हाई कोट ने सपश्ट कीता के सिर्फ एसेसपी दी शिकायत थे यूए पीए अते मनी लॉंडरिंग रोकू कानूं दे तहत किसे भी करमचारी विरुद कारवाई नहीं कीती जा सकदी सरकार नो इस मामले विच एक कमी नेचर रपोर्ट देन लई भी कहा गया है सक्त टिपनी कारदया हाई कोट ने के हाँ के ना दो विशेश एक्टा नो लागू करन दी गुंजाईश दा पता लाए बिना हिस्तियां से फार्शा कीती है जांतियां ने जो के पूरी तरह गलत है एट इपनी कारदया अदालत ने पंजाब सरकार नो मुल्समान दी पटीशन दे विचार करन दे होकम देते ने पंजाब सरकार होन इना मुलाजमान दी बहाल करन बारे विचार करेगी ये कारवाई जिलंदर ते मानसा समेत वकवक जिल्यां दे विच्रें दे मुलाजमा खिलाफ किती गई सी मानसा दे एक मुलाजम हरमीत लाल ने हाई कोड विचे पटीशन दार किती सी जिस विच उसने अदालत नुदस्या के 2011 दे विचो दे खिलाफ आई पीसी दियां कोई अपराद कीता ही नहीं केंदरी ग्रिया मांतरी अमित शा ने ए जड़े बिल जदो लोगसबा दे विच पेश कीते ता इस तेज चर्चा होई तिन क्रिमिनल कानूना ते बहस द्वरान संगरूर तो एमपी सिमरन जीत सिंग माननू भी बोलन दा मौका मिलया उनना ने क के तुसी नवे कानून दे वेच खुफिया एजंसियां कौमिस रख्या सलाकार नू पारलिमेंट दे सामने जवाब दे ही नहीं बढ़ाया तुसी सीक्रेट फ़ांड बारे वी जानकारी नी देओंगे इससे करके दा केने कोमांतरी पदर ते हरदीप सिंग निजर रिपद नहीं चुक सकते मानने नवे कानून वेच मौद दी सजा रखे जानू लएके वी स्वाल कार्दिया के हागे जितशी नवे कानून वेच मौद दी सजा रखोंगे ता तुसी उस देश ते सामणे के मैं अपने रोकानू बचा सकोंगे पारलीमेंट दा वीडियो सोशल मेड पार्लिमेंट विच असली मुद्दे चुकन तो इसांसद पच दे क्योंने मैं सिद्धू मुस्सी वड़ा ते दीप सिद्धू दा नामी लाइन लग गया सी उस तो पहले मैंनों रोक देता गया क्योंड से तो पार्लिमें तो फ्र परम जीट सिंग पंजवार्ड एंड रोटे हैं पिन से क्या सांबने हैं आम तेलिंग यू दिस दिजा वरी रिल्वेंट थेंग्ज पिशले मीन देविच कैनेडा ते अमरीका देविच सिख आगवां दी टार्गेट किलिंग नू लेके पार अधे परदान मंतरी नरींदर म पढ़का रहे ने इसलए ये साड़े वास्ते वड़ी चंता दा विशा है परदान मंतरी मोधी ने कहा कि टार्गेट किलिंग ने मामले विच सानू कोई भी जानकारी देवेगा ता असी ओस्ते जरूर गौर करांगे जे साड़े किसे वी नागरिक ने कुछ भी चंगाजा मैं ने सोच दा के साड़े रिष्टयां देवेच कोई फर्क आवेगा यानि के परदान मंतरी नरेंदर मोधी ने जिते अमरीका दे वल्लों लाए इल्जामा नू लाएके गंबी इरता दिखाई है उस प्रती जांच नू लाएके अमरीका नू परोसा दिता है उते ही बार मंतरी मोधी दाई ब्यान अमरीका परशासनवलों पार्ती खुफिया वेपाग दे शारेते सिक्स फॉर्ट जस्टिस दे गुर्पतवान सिंग पन्नू खिलाफ साजिश नू लाएके लाए इल्जामा तो बाद आया है जिस विच पन्नू खिलाफ साजिश नू अंजाम दे अमरीका दे पंच MPs नेवी सांजा ब्यान जारी कादे हुए क्या सी के जे तुसी पन्नू दे खिलाफ साजिश मामले दी जांच ना किती ता पार्त ते अमरीका दे विचाले रिष्टिक खत्रे विचा सक्देने जिना ने ब्यान सांजा किता सी ओसन MPME 12 प्रमिला जैपाल रोखना राजा कृष्ण मूर्ती ते श्रीर थानेदार उना क्या सी के बहुती गंबीर मसला है पारते युकी निबनाए के जहा फिर कदे नी होवेगा पारत जही साजिश अमरीका दी जमीन ते मुड़तो ना करे ते जांच विच पूरी मदद करे ए उना पंचाने के हासी गुर्पित्वांत सिंग पन्नू खिलाफ साजिश रचनवाले निखिल गुपता दी गिरिफतारी नू लेके चेक रिपब्लिक दावी वड़ा बयान सामने आया है चेक रिपब्लिक ने कहा के पारत नू कोई हाक नहीं क्यों निखिल गुपता दे मामले वेच कोई दखल अंदाजी करें हालांके पारत ने कीती भी नहीं है पारत जांच कर रहे है केंदे वो साड़ी हिरास्त दे वेच है इस विले वो प्राग दी पैनक्राक जेल दे वेच है ए बयान चेक रिपब्लिक दे कानूनी मंत्रा लेने जारी किता है पिछले हाफते निखिल गुपता परिवार वी सुप्रीम कोट दे वेच पांसे इस मामली वीच के इंदर सरकार दे दखल दी मांग केती सी पारत इस सुप्रीम कोट वी प्रिवार वलों पाई प् psychiatिषन न्यूजन ज़नरी नूच ज़नली त्यार होगी सी पर नाल ही सुप्रीम कोट ने परवार नो हदायत क पहला चेक रिपब्लिक दे अदालत विच पर्टीशन पाए, अदालत ने क्या किसी उस देश दे मामले विच दखल अंदाजी नहीं कर सकते, बहुती गंबीर मसला है, इसलिए विदेश मंत्राला सामने आये, ओही कोई फैसला ले सकते ने, हालांके चेक रिपब्लिक ने भी निखिल गुपता बारे जानकारी दिती गे सी, जिस्तो बाद यसी ती जो नू उसनू गिर्फतार कीता सी, उना दे वलो अगस्त विच सपुर्दगी दिलई अर्जी दिती गे है, जिस विच दस्या गया कि उसनू एक टार्गेट किलिंग दिलई चुने आंगया सी, सदन बाहर पार दे उपराश्ट्र पती यते राजसबा दे चेर्मैन जगदीप तन खड़ दी नकल करन दा मुद्दा लगातार पक्या होया है, बीजेपी राहुल गांधी वलो अपने फोन दे विच वीडियो रिकॉर्ड करन दे स्वाल खड़े कर रही है, एसते होन होना चीए कि एदी एगर कोई वेक्ति वीडियो ग्राफिकर आनद लेता है, एम्प्लिफाई करता है, ये संस्कार है क्या अपने, जगदीप धनकड की कितनी बेजती करो मुझे कोई चिंता नहीं है, भारत के उपराश्ट्र पती की, किसान समाज की, मेरे वर्क की, मैं पूरी आउती देदूगा हमन में, मैं खुद की परवा नहीं करता। दे माडे वेहार दी कटनावाल इशारा कर दें के हा, के दिगविजे सेंग नू एस गल दा एहसास भी नहीं है, के उना नू किना दुख होया, यानि के उना मुताबक मसला संस्कार दी सुरक्ख्या दा नहीं, आज जड़ा मसला है, ओहो तन खड़ दी नकल दा होना चाहिं शेक गौतम ने मंगलवार दी शाम नू ही डिफेंस कलोन नी पोलिस स्टेशन दे विच शिकायदार्ज करवाई सी ते उस नू अगे सीनियरा कोल पे इस दता गया, उन्नी दसंबर मंगलवार दी मुतली खिलाफ संसदियां पौडियां ते विरोधी तेर दे परदर्शन द तरान TMC दे MP कल्यान बेनर जी ने तान खड़ दी नकल लाही सी, ते Congress दे सापका परदान राहूल गांधी ने बेनर जी दे मोबाईल फोन दे वेच एस दी विडियो बनाई सी, ते सारा कुछ लोक का ने देखिया, परदान मंत्री नरेंदर मोधी ने वी उपराश्रपती जग दीपतान खड़नों फोन करके संसद कंप्लेक्स विचो कुछ संसता दे वलो उमाड़ा विहार कर देया उनना मजाक और डौन ते डूंगा दुख परगटाया, एक्स तेस दी जानकरी तान खड़ने खोद दन दे अदस है, कि मेन्नू परदान मंत्री नरेंदर मोधी जी दा फोन आया है, उनना ने कुछ मान योग संसद मेंबरा वलो पवित्तर संसद कंप्लेक्स विच की ते ड्राम में ते डूंगी दुख दा परगटावा कीता है, ते वी कहा कि यो खुद वी करीब 20 सालां तो इस तरह दे अपमान दा सामना कर रहे ने, ते अपमान हाले जारी है, तनखर दी नकल लाहे जानतु राष्ट्रपती भी दुखी होए, राष्ट्रपती द्रोपती मुर्मू ने कहा के चुणे होए नुमायन दे अपने विचार परगट करन ली अजाद ने, पर उनना दा परगटावा मर्यादा दे दायरे विच होना चाहींद है, ट जोग सबा दे विचे विरूद्धी तर दे लीडरां दी शरयाम नकल लाऊंदे सी, ओधो उननन त सारे मजाकवा जो लेंदे सी, होन मेरी वारी अनिगम भी इरता क्यों है, उनना स्वाल पुच्छा है के की विरूद्धी संसद मेमरा दी मुटतली सही है, मैं सपष्ट कार दे वाँ के उपराश्च्छ पतियते किसे हो दे आक्सनु साट मार दा मेरा बिल्कुल कोई एरादा नहीं सी, मैं समदा निकादे अन्दा सर्मान कर दा हां, उसनु सिर्फ एक मजाक लिया जावे, इस मसले ते कॉंगर्स ते कौमी परदान मलिकार जोन खडगेने के है के ज दे अन्दर मता के उले अंदा जार है, जे नकल दी कटना सदन दे बाहर वापरी है ता एस ते सदन दे विच मता अले ओना जा फिर सदन विच इस दी निखेदी कारना के इस तरह जाईज है, ज़के जड़ी संसदी सुरख्या होई, सुरख्या नों सान लगिया उ अंदर आवापरी सी ओ दे वासते ब्यान के दे बार दितते जा रहे हैंने ए दे वासते अंदर क्यों दितते जा रहे array पंजाब दे गना किसान एक वरी मोड़ तो सड़का ते उत तराएने वुख मंतरी पगव अंतमान दे शयार संगरूर दे तूरी वेच किसान सड़का दे मिल्लान दे वेचक गन्ना जिन्नी देरी नाल पहुंचुगा उसता जूस ओन्ना ही कट हुंदा जाओगा जिस्दा असर वजन तेवी पवेगा ते उनानू फसल दा पूरा पा नहीं मिलेगा। पिशले मीन वी किसान गन्ने दी खरीदनू लेके वदा और नू लेके सडकां ते उत्रे सन्जिस्तो बाद मुखमांतरी पगवंत्पान ने गन्ने दे पा आच ग्यारा रपई वादे दायलान का अदत्ता सी जेडा के इस वक्त पूरे देश विच सब नडवाद है।